Hello and welcome to MPPSC Adda. I hope you all are doing well and very much consistent with your studies. A very happy Mahashivratri to all of you and आशा करता हूँ कि भोले नाज जी आपकी सारी मन कोमना है पूरी करें. आज के Current Affairs के पहले एक छोटी से Announcement है. यह Test Series जो है 19 February से शुरू हो रही है क्योंकि आपका Exam 21st May कोई इसके लिए आप अभी से ही तयारी करते जाएं और जादा से जादा Number of Test को आप अपियर करें और उन्हें जल्दील्दी लिखें. और यह Material भी जो है नया Material आ चुका है आप तो इसके लिए भी हमें Contact कर सकते हैं और एक 30 Test की Test Series है जो की Preliams के बीच में इसमें Gap दिया हुआ है. Preliams के एक मैंने पहले यह बंद हो जाएगी फिर से आप Resume करेंगे. जो पहले दिये हुए subjects उनका Test आप दीजिए Preliams के साथ साथ. और अगर कोई ज़्यादा Test देना चाहता है तो 50 Test की Unit Wise Test Series भी है इसमें आपको एक Unit पढ़ना है और Test लिखना है. चलिए आज का Current Affairs शुरू क करते हैं. The question is, where is Abhay Prasal Stadium? Abhay Prasal Stadium जो है, वो कहां पर है? Options are Indoor, Bhopal, Gualier and Jabalpur. The correct answer is Indoor. यह कहां पर है इस्टेडियम? यह इस्टेडियम है आपका Indoor में. ठीक, अब Bhopal में कौन-कौन से इस्टेडियम है? Bhopal में आपका Tartya Tope Stadium है, जिसको TT Stadium भी बोलते हैं. यहां पर क्या है किसीच के लिए फेमस है? It has Sports Museum. यहां पर क्या है? Sports Museum है. ठीक, यह आपको याद रखना है. Tartya Tope Stadium, Bhopal में क्या है? Sports Museum है. और Bhopal में एक और स्टेडियम है, बहुत फेमस एश्बाग स्टेडियम. ठीक है? यहां पर क्या खेला जाता है? यहां पर खेला जाता है, हौकी का स् ओबेदुल्ला, ओबेदुल्ला गोल्ड कप का होकी टूर्नामेंट यहां पर हर साल खेला जाता है. यह भी आपको याद रखना है. ठीक है? यह तर्फ का है. इसके बाद गौालियर का एक बहुत फेमस स्टेडियम है. जिसका नाम क्या है? रूप सिंग. रूप सिंग स्ट स्टेडियम का नाम है. ठाकुर रनमत सिंग. ठाकुर रनमत सिंग जो है रीवा के बहुत फेमस एक स्टेडियम का नाम है. ठीक है? इस तरीके से आपको सारे नाम याद कर लेने हैं. अब एक जबलपूर भी दिख रहा है. जबलपूर में कौन सा है? यहां पर है रानीताल स स्टेडियम यह क्रिकेट के स्टेडियम है ठीक है अब मुझे एक इंपोर्टन एक अपको चीज बतानी है वह यह है कि यह जो है देखिया रिखरेश्ट्रेट ऑफ इस पूर्ट्स and youth welfare department and youth welfare department was established on किस date पे established किया गया था sports and youth welfare department या sports department MP का 1st of October 1975 यह मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि sports specifically syllabus में दिया हुआ है और बहुत सारे sports के events अभी recent past में एक दो महने में हुए हैं चलिए अब next question की तरफ बढ़ते हम the next question is about one of the central government scheme जिसका नाम है Amrut 2.0 अब Amrut का पहले full form यह भी आ सकता है आपके exam में वो है अटल mission for rejuvenation and urban transformation ठीक है यह अटल का full form है यह इसकी पहली बार कब आई थी यह तो 2.0 है मतलब दुबारा इसको लाया जा रहा है water electricity LPG gas या internet the correct answer is water correct answer is water ठीक है water मिलना चाहिए हर household को यह इसका aim है और यह किस ministry का initiative है यह है housing ministry of housing and urban affairs urban affairs तो आपको इसमें दो चीज़ आत करनी है कि अमृत जो है launch पहली बार जून 2015 में हुआ था अमृत 2.0 जो है वो 1st October 2021 से शुरू हुआ है और अमृत 2.0 का aim है 100% water supply to all the households चलिए next question देखते है national deaf sports championship ठीक है इससे related है यह कहां पर हो रही है यह अभी इन दौर में हो रहा है national deaf sports championship उससे related question है in national deaf sports championship सान्या डोग्रे वन विच मैडल इन 100 मिटर रेस 100 मिटर रेस में जो हमारे मध्यप्रदेश की सान्या डोग्रे है उन्हें कौन सा मैडल मिला है उन्हें silver, bronze, gold या कुछ भी नहीं तो उसमें answer है gold उन्हें क्या मिला है एक gold medal मिला है ठीक है किसमे 1000 मिटर रेस में किसे सान्या डोग्रे को और एक और है अकांशा नाम के sports person है उन्हें क्या मिला है उन्हें भी gold मिला है बट judo में तो judo में अकांशा इनको मिला है और सान्या को किसमें मिला है 1000 मिटर रेस में चलिए आगे देखते हैं गावसकर border trophy is played between which two countries किस दो countries के बीच में ये खेला जाता है कौन सा गावसकर border trophy इंडिया वर्सेस इंडिया और पाकिस्तान इंडिया और बांगलदेश इंडिया और साउथ अफ्रीका या फिर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया चलिए आगे देखते हैं वेर इस पशुपतिनाथ temple located in MP MP में पशुपतिनाथ temple कहाँ पे located है options है खजराहो, मंधाता, मंसौर या फिर भोजपूर correct answer is मंसौर मंसौर में है ये ठीक है on the bank of on the bank of river शिवना ये ट्रिब्यूटरी है चंबल की ठीक है और बाकी के खजराहों में कौन से temple है ये मुझे आप comment box में बताएं मैं कहीं बर पढ़ा चुका हूँ एक temple में आपको बता देता हूँ मतंगेश्वर temple मतंगेश्वर temple कहाँ पर है खजराओं में एक temple खजराओं में जो है उसका नाम आप बताएं मुझे ठीक है मंधाता में क्या है मंधाता में ओमकारेश्वर temple ओमकारेश्वर temple है और बोजपूर में बोजेश्वर temple इसके बा सोमनात आफ इस्ट, सोमनात आफ इस्ट कहा जाता है किसे बोजेश्वर टेंपल को, पंचमरी में भी एक और फेमस टेंपल अभी न्यूज में था वो, वो है चौरा गर्ड, चौरा गर्ड, टेंपल इस इन पंचमरी, राइट, पंचमरी किस डिस्टिक में आता है, यह मुझ सा जोतिरलिंग famous है options है त्रम्बेकेश्वर महाकालेश्वर ओमकारेश्वर और काशी विश्वनाद the correct answer is महाकालेश्वर ठीक है अब यहाँ पर दिखें इक question आपको बहुत easy लग रहा है बट इसका explanation को आप बहुत ध्यान से सुनिएगा महाकालेश्वर क्या है it is the only south facing only south facing जोतिरलिंग यह इकलौती south facing जोतिरलिंग है और बाकी के बाकी जो इसके अलावा 11 है वो कौन से facing है अब यह बच्चों को जनरली ध्यान नहीं रहता है तो others are others are east facing बाकी की सारी east facing है अब यह भी question आ सकता है कि महाकालेश्वर जो की south facing है उसके अलावा बाकी जो जोतिरलिंग्स है टोटल कितनी जोतिरलिंग्स है इंडिया में 12 राइट अब महाकालेश्वर जो only south facing जोतिरलिंग है तो other east facing जोतिरलिंग है आपको यह ध्यान रखना है राइट तरंबिकेश्वर कहां पे यह है नासि बैंक नौर्थ बैंक ओफ नर्मदा रिवर राइट नौर्थ बैंक ओफ नर्मदा रिवर ओमकारेश्वर जोतिरलिंग्स सिचुएटेड राइट काशी विष्वनार जो है वारा नसी में है यह आपको सारे facts जियाद कर लेने total 12 जोतिरलिंग्स है एक दिर हम इसके बार में भी डिसकस करेंगे कहा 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 है MP में केवल दो है उसमें से ठीक है दोनों के नाम मैंने बता दिया आपको तो उनके बारे में थोड़ी ज्यादा डीटिल में हम आगे किसी और दिन पढ़ेंगे चलिए अब एक interesting question आपसे पूछता हूँ मैं which princely state from Madhya Pradesh first joined the constant assembly ठीक है constant assembly देखे constant assembly जो थी उसमें दो तरफ से लोग आने थे ठीक है उसके total 389 members थे उसमें से कुछ आपके आने थे princely state से और कुछ आने थे आपके provinces से ठीक है provinces की जो legislative assembly थी वहां से आने थे अब simple सा question है कि जो princely state थे उनके representative initially नहीं आये थे उन्होंने बाद में join किया था तो MP में ऐसा कौन सा princely state है जिसने सबसे पहले constant assembly को join किया था options हा रीवा इंदौर भोपाल एंड गौालियर ता correct answer is रीवा रीवा ने कब join किया था रीवा ने किया था 28th of April 1947 ठीक है इस date पे actually छे princely states के representatives join किये थे ठीक है उसमें से एक था रीवा हमारे लिए रीवा जादे important है otherwise छे में तो आपके जोधपुर जैपुर राइट बडोदरा पटियाला बिकानेर ये थे ठीक है 1, 2, 3, 4, 5 और इस 6 आपका रीवा छे princely states ने join कर लिया था constant assembly को 28th April 1947 में बट हमारे लिए important ये है कि MP का कौन सा princely states था जिसने पहले join किया था राइट चलिए next question देखते है अच्छा यहाँ पे last में जब शुरू में इत्ता हुआ कितने 389 थे बट last में final कितने बचे थे इसम comment box में मुझे बता है final जब partition के after partition कितने रहे गए थे members और कितनी female members थी total there were 15 female members were there in the constant assembly यह आपको ध्यान रखना है राइट चलिए next question which princely state never joined the constant assembly इन में से कौन सा princely state है जिसने कभी भी constant assembly को join नहीं किया ओप्शन सा जूनागर जम्मू एंड काश्मीर भोपाल एंड हैदराबाद हैदराबाद is the correct answer हैदराबाद ने कभी भी constant assembly को join नहीं किया था तो यह आपको अच्छे से याद रख लेना है कि इसका answer है है आप देख सकते हैं जो भी आप हमसे कोई भी course या कुछ भी material या कुछ भी है तो इस पर आप हमें inquire करके उसको avail कर सकते हैं thank you very much have a good day good luck to you